खुद को महिला का उद्धारक बताने वाले सीएम नीतीश आखिर चुप क्यों हैं? गायघाट शेल्टर होम कांड को लेकर एक और लड़की जो है वो महिला थाने पहुंची थी, शिकायत दर्ज की, बाकायदा लिखित कंप्लेन करी, लेकिन फिर भी FIR दर्ज नहीं किया गया। हमने आपको बताया कि पहले कैसे एक लड़की सामने आती है, आरोप लगाती है कि वहां पर लड़कियों को नशीली दवाएं दी जाती हैं और फिर गलत काम करवाया जाता है। उसके बाद दो फरवरी को एक ऑडियो वायरल हुआ था जहां एक और लड़की बताती है कि वंदना गुप्ता वाकई में ऐसा काम करवाती हैं और कल मंगलवार देर शाम वो लड़की जो है खुद महिला थाने पहुंचती है। बाकायदा महिला विकास मंच की जो महिला होती है वो भी साथ में जाती हैं, लिखित कंप्लेन की जाती है, लेकिन उसके बाद भी FIR दर्ज होगा या नहीं इस बात को लेकर कहीं ना कहीं सरकार की तरफ से आश्वस्त नहीं किया गया है। अब लगातार सवाल ये उठ रहा है कि आखिर सीएम नीतीश की सरकार किसको बचाना चाहती है? उन्हें किस बात का डर है कि क्या उनके बड़े अधिकारी, यहां तक कि मंत्री भी इस लपेटे में आ सकते हैं, जहां बार बार यह दावा किया जा रहा है कि उस शेल्टर होम से मंत्रियों तक लड़कियां सप्लाई की जाती थी। कल जो लड़की सामने आई, बाकायदा उसने दावा किया है कि वहां चार साल तक रह चुकी है। दो हज़ार अठारह में वंदना गुप्ता ने उसके साथ मारपीट की थी। दो हज़ार बीस में हालांकि उसे रिलीज किया गया था, लेकिन उस लड़की ने यह दावा किया कि उसे मुजफ्फरपुर में एक किसी शख्स के यहाँ बाकायदा भेज दिया गया था और ये कहकर भेजा गया था कि तुम्हारा लाइफ जो है सेट हो जाएगा। कल वो लड़की बाकायदा पहुंचती है महिला थाने में, पहले कॉल किया जाता है लेकिन महिला थाने की तरफ से कॉल रिसीव नहीं की जाती है। फिर लड़की भी महिला विकास मंच की महिला के साथ पहुंचती है, शिकायत दर्ज करती है, लेकिन FIR दर्ज नहीं होता है। इसको लेकर बाकायदा हाईकोर्ट राज्य सरकार को, पुलिस प्रशासन को फटकार लगा चुकी है कि कम से कम FIR तो दर्ज करना चाहिए। पहले केस में जब लड़की ने शिकायत की थी तो FIR दर्ज नहीं किया गया था और मात्र 24 घंटे में समाज कल्याण विभाग ने वंदना गुप्ता को क्लीन चिट दे दिया था और उसके बाद एक बार फिर से जब हाईकोर्ट ताड़ लगा चुकी है उसके बाद भी अब तक FIR दर्ज नहीं किया गया है। हालांकि बता दें कि महिला विकास मंच की तरफ से कहा गया है कि अभी सिर्फ एक लड़की, दूसरी लड़की सामने आई है, अभी कई ऐसी लड़कियां हैं जो सामने, सामने आने को तैयार हैं, लेकिन वो मीडिया में अपना बयान नहीं देना चाहती है, कोर्ट में वो अपना पक्ष रखेगी। तो सवाल ये उठ रहा है कि जब एक के बाद एक महिला जो है सामने आ रही है और वो सब कुछ बता रही है, जो कुछ भी आरोप वंदना गुप्ता पर लगाया जा रहा है वो सच्ची घटना है, वहां पर बाकायदा बड़े-बड़े घर से जो है लड़के आते हैं और लड़कियों के साथ वहां देह व्यापार करवाया जाता है, लेकिन फिर भी सीएम नीतीश की सरकार चुप है। हालांकि जब एसपी मानवजीत ढिंगली से बातचीत की गई तो उन्होंने कहा कि जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा, लेकिन ये वही एसपी साहब हैं, एसएसपी साहब हैं, जिन्होंने साफ तौर पे कह दिया था कि लड़की जो है उग्र है, यानी उस लड़की का चरित्र कहीं ना कहीं हनन किया गया। अब लगातार सवाल उठ रहा है, आपको पता होगा पूर्व आईपीएस अमिताभ दास ने भी साफ तौर पे कह दिया था, राज्यपाल को पत्र लिखा था और कहा था कि इसकी जांच सीबीआई से होनी चाहिए क्योंकि सरकार इस पूरे मामले को रफा दफा करना चाहती है, लिपापोती करना चाहती है। और आपको खबर ये भी बताया था कि एक महिला होमगार्ड जो वहां पर हो रहे अन्याय को लेकर आवाज उठाई थी, उसके बाद उस महिला को नौकरी से बाकायदा हटा दिया गया और उस महिला ने सीएम नीतीश से लेकर हर जगह गुहार लगाई थी, लेकिन कोई भी उनका सुन, उनकी बात को सुनने को तैयार नहीं हुआ था। तो अब कहीं ना कहीं कल देर शाम जब एक और लड़की पहुंचती है और बताती है कि जो भी आरोप लगाया गया है वो सब कुछ सच है, वंदना गुप्ता वहां जो है लड़कियों के साथ देह व्यापार करवा-, करवाती हैं, जो भी उनकी बात नहीं मानता है उसके साथ वहां अन्याय किया जाता है। उन्होंने ये भी कहा था कि वहां पर एक लड़की के बारे में खबर आई थी, उसने फांसी लगा लिया था, लेकिन उस लड़की का ये कहना है कि उस लड़की ने फांसी नहीं लगाया था, बल्कि उसे मार दिया गया था और उस इस लड़की ने दावा किया कि उस लड़की का कंकाल अब भी पागल खाने में होगा। बता दें कि ये दावा किया जा रहा है कि जो भी लड़की वंदना गुप्ता की बात नहीं मानती है उन्हें बाकायदा पागल होने की दवाई दी जाती है और कई ऐसी लड़कियां हैं जो पागल हैं या फिर बोल नहीं पाती है, सुन नहीं पाती हैं, उन लड़कियों के साथ खास खास कर जब अन्याय होता है तो वो अपने खिलाफ जो है आवाज भी नहीं उठा पाती हैं। हालांकि ग्यारह फरवरी को हाई कोर्ट में इसको लेकर फिर सुनवाई होनी है। हाई कोर्ट साफ तौर पर कह चुका है कि आखिर FIR दर्ज क्यों नहीं हो रही है और जब दूसरी बार जब महिला पहुंची, शिकायत दर्ज करी, लेकिन अब तक FIR दर्ज नहीं हुआ, जो सरकार के मंशा पर सवाल खड़ा कर रहा है। अगर सीएम नीतीश की सरकार किसे बसाना चाहती है, बार बार ये दावा किया जा रहा है कि अगर इसकी जांच निष्पक्षता के साथ हो तब सरकार के कई बड़े अधिकारी और यहां तक कि मंत्री भी इसके लपेटे में आ सकते हैं। और जिस तरीके जिस तरीके से कार्रवाई की जा रही है ये अब कहीं ना कहीं शक को बढ़ा रहा है कि सरकार कहीं ना कहीं बड़ी मछलियों के बचाने की पुरजोर कोशिश कर रही है। वंदना गुप्ता को मात्र 24 घंटे में क्लीन चिट दे दिया गया था और समाज कल्याण विभाग के मंत्री मदन सहनी ने साफ तौर पर कहा था कि सिर्फ आरोप लगाने से सत्यता सामने नहीं आ जाती, हम इसकी जांच कर रहे हैं। लेकिन ये बता दें कि जब पहली लड़की जिसने पहली बार आरोप लगाया था, जब वो वहां पहुंची थी तब बाकायदा उनसे बातचीत भी नहीं की गई। जिस जो लड़की आरोप लगा रही पहले उससे बातचीत की जानी चाहिए थी, उस लड़की से बिना बातचीत किए हुए क्लीन चिट दे दिया गया। और जब दो फरवरी को जिस लड़की का ऑडियो वायरल हुआ था, कल वो देर शाम महिला थाने पहुंची, अपनी बात कही और उन तमाम आरोपों को सही बताया। उसके बाद यह देखना दिलचस्प होगा कि वाकई में क्या FIR दर्ज होती है, क्योंकि ये नियम भी है, अगर कोई शिकायत लेकर जाता है इतने बड़े गंभीर आरोप में तो कम से कम FIR दर्ज होनी चाहिए, लेकिन FIR दर्ज नहीं किया गया, जो लगातार सरकार के मंशा पर सवाल खड़ा कर रहा है। कहा यह भी जा रहा है कि एक एसआईटी की टीम गठित होनी चाहिए, महिला विकास की मंच की एक कोई महिला हो, इसके अलावा वकील हो और कोई इंडिपेंडेंट व्यक्ति जो जुडिशरी से जुड़ा हुआ हो, रिटायर्ड हो, उसके नेतृत्व में ये पूरी जांच होनी चाहिए। लेकिन सरकार कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को रफा दफा करना चाहती है। लेकिन ग्यारह फरवरी को हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है। पिछले दफे जब हाई कोर्ट में सुनवाई हुई थी तब साफ तौर पर जज ने लताड़ा था सरकार को। उस वक्त सरकार की तरफ से जो वकील थे उन्होंने कहा था कि इस मामले की जांच हो रही है और किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा। लेकिन अब तक जो जांच प्रक्रिया चल रही है, यहां तक कि जब दूसरी लड़की शिकायत लेकर पहुंची तो फिर से FIR दर्ज नहीं किया गया और ये कहीं ना कहीं सरकार के मंशे पर सवाल खड़ा कर रहा है कि जिस तरीके से ये मामला हाईटेक बनता जा रहा है तो अब साफ हो चुका है कि इसको लेकर जांच तो सरकार को करना ही पड़ेगा, चाहे दबाव में क्यों ना करना पड़े। तो हमारी नजरें जो है गायघाट रिमांड होम पर लगातार बनी रहेंगी। इसको लेकर जो कुछ भी अपडेट आएगा तो हम उसे आपको इतलाह करेंगे। ग्यारह फरवरी को फिर, फिर से हाईकोर्ट में सुनवाई होने वाली है और फिर देखना दिलचस्प होगा कि हाईकोर्ट का क्या कुछ फैसला आता है। हमारी नजरें बनी रहेंगी, आप देखते रहें जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।